हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट 10 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे परिवर्तित रोमन संसार के बारे में। चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर का आज के इस वीडियो के अंदर में हम थर्ड पार्ट को कवर करने वाले हैं। फर्स्ट और सेकंड पार्ट मैं पहले ही करवा चुका हूँ, जहाँ पर हमने फर्स्ट पार्ट के अंदर में तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य में हुए विस्तार के बारे में हमने डिस्कस किया था। सेकंड पार्ट के अंदर में रोमन साम्राज्य की जो राज्य और प्रशासन व्यवस्था है उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। दोनों के वीडियो आपको The E Nub के ऊपर में मिल जाएगा, आप उन दोनों वीडियोस को जरूर देखें, क्योंकि हर एक वीडियो new syllabus के अकॉर्डिंग में जो MA History का है उसके अकॉर्डिंग में हर एक वीडियो दूसरे वीडियो से इंटरलिंक है, हर एक चैप्टर हर एक पार्ट दूसरे पार्ट से इंटरलिंक रहने वाला है। आज के इस थर्ड पार्ट के अंदर में हम बात करेंगे, छोटा सा ही वीडियो रहेगा जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि रोमन साम्राज्य में जो निम्न वर्ग था और दास वर्ग था उनकी दोनों की स्थिति किस प्रकार की थी। देखो, दासों का उपयोग रोमन साम्राज्य के अंदर में बहुत बड़े लेवल पे किया जाता था। दासों से उनकी अर्थव्यवस्था किस प्रकार से ग्रो कर रही थी इसके बारे में हमने पहले डिस्कस किया था। किस प्रकार से जो जमींदार वर्ग था वो दासों का उपयोग करता था कृषि क्षेत्र के अंदर में, और उससे जो कृषि अर्थव्यवस्था था किस प्रकार से विकसित हुई, रोमन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था किस प्रकार से विकसित हुई, हमने पहले ही पढ़ चुके हैं। इससे पहले जैसे कि ये वाले चैप्टर का नाम आपका हैगा परिवर्तित रोमन संसार, इससे पहले एक चैप्टर हमने पढ़ा था जहां पर हमने डिस्कस किया था रोमन साम्राज्य के बारे में कि रोमन साम्राज्य किस प्रकार से ग्रो कर रहा था और जूलियस सीजर का जो टाइम पीरियड तक का था वहां पे हमने कवर किया था। उसके आगे का जो टाइम पीरियड है इस चैप्टर के अंदर में हम कवर कर रहे हैं। तो यहाँ पे रोमन साम्राज्य की जब भी हम बात करते हैं तो यहाँ पे दासों का जो क्वेश्चन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पर रहता है, क्योंकि अक्सर Exam में दासों के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे थर्ड पार्ट को हम कवर करते हैं, फिर लास्ट फोर पार्ट के अंदर में यहाँ पे ये वाला जो चैप्टर है वहाँ पे खत्म हो जाएगा। चार पार्ट में इस चैप्टर को हम कवर करने वाले हैं। रोमन साम्राज्य के अंदर में जो निम्न वर्ग था वो आमतौर पर कृषि और उच्च वर्ग की सेवा किया करता था। निम्न वर्ग कृषकों का सबसे बड़ा वर्ग था, जो कृषक समूह था उसमें से सबसे बड़ा वर्ग जो था निम्न वर्गों का माना जाता है। ये मतलब निम्न वर्ग के अंदर में सबसे ज्यादा लोग रहते थे वो कृषक वर्ग के ही लोग रहते थे, ये आप कह सकते हो। यहाँ पे वे उच्च वर्ग की सेवा किया करते थे, साथ साथ में बेगार का काम किया करते थे। बेगार क्या होता है, जो फ्री में काम करते हैं ना, मुफ्त में, जहां पे किसी तरह का कोई इनकम नहीं होता, उसको हम बेगार बोलते हैं। निम्न वर्ग में मजदूर भी शामिल थे। जब किसानों पे कर का बोझ बढ़ा, टैक्स का बोझ बढ़ जाता है, तो टैक्स के बोझ के कारण से क्या करते हैं, वो कृषि कार्य को छोड़कर शहरों में मजदूरी करने के लिए चले जाते हैं और मजदूरी करने का प्रयास करने लगते हैं, मतलब कृषि को त्यागते हैं। रीजन क्या रहता है, टैक्स का बोझ बढ़ जाना। ठीक है, साथ साथ में आप देखोगे निम्न वर्ग के अंदर में जो किस मतलब निम्न वर्ग के अंदर में जो किसान जो थे, किसानों ने क्या किया, सेना के अंदर में कार्य करने लगे थे टैक्स के कारण से, चर्च के अंदर में और शहरों के अंदर में मजदूरी करने का कार्य करने लगे थे टैक्स का बोझ बढ़ने के कारण से। निम्न वर्ग के अंतर्गत जो मजदूर के अलावा, किसान और मजदूर के अलावा कौन कौन से आते थे, तो कुम्हार जो थे जब बर्तन बनाने का कार्य करते तो वो भी निम्न वर्ग के अंदर में शामिल थे। शिक्षक जो लोग हुआ करते थे, टीचर लोग, वो भी निम्न वर्ग के अंदर में शामिल थे। बाजीगर जो लोग हुआ करते थे वो भी निम्न वर्ग के अंदर में शामिल थी और वेश्याएं भी निम्न वर्ग के अंदर में आती थी।
निम्न वर्ग की जो स्थिति थी रोमन साम्राज्य के अंदर में बहुत ज़्यादा दयनीय तौर पे देखी जाती है, ठीक है, अच्छा नहीं माना जाता उनकी स्थिति को। राजशाही जो सत्ताधारी लोग थे वो निम्न वर्ग का विभिन्न रूपों में शोषण किया करते थे, विभिन्न रूप विभिन्न स्वरूपों के अंदर में उसका शोषण किया जाता था। जैसे कि किसानों से अधिक कर लेकर मजदूरों से बेगार करवाया जाता था, किसानों से ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लिया जाता था, जो मजदूर लोग थे उनसे बेगार करवाया जाता था। बेगार मतलब क्या, जहाँ पे फ्री में काम करवाना, किसी तरह का कोई टैक्स नहीं देना, कोई पैसा नहीं देना, ठीक है, वो बेगार कहलाता था। ठीक है, दासों की जो स्थिति थी काफी ज्यादा दयनीय मानी जाती थी। दासों द्वारा पैदा किए गए जो कृषक उत्पाद थे रोमन अभिजात वर्ग द्वारा हड़प लिया जाता था। जो अभिजात वर्ग था उनका उस पर अधिपत रहता था और उनके द्वारा ये हड़प लिया जाता था। रोमन कानूनों में दासों को संपत्ति के समान माना जाता था, वो एक तरह से संपत्ति की तरह उनका उपयोग किया जाता था। रोमन दासों को बेचा या खरीदा जाता था। उनकी स्थिति रोमन साम्राज्य में पशुओं के समान मानी जाती थी। दासों के रख रखाव थोड़ा महंगा होता था यहाँ पर। इसका रीजन ये रहता था कि जैसे दासों का, जैसे अब यहाँ पे दासों का अगर कॉन्सेप्ट आपने रोमन साम्राज्य वाला चैप्टर अगर पढ़ा है तो वहाँ पे क्लियर है आपको, वहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए। दासों का उपयोग क्या किया जाता था कि जैसे इनका पिरामिड नुमा आकार पे इनका जो प्रशासन व्यवस्था था वो वर्क करता था, जहाँ पे सबसे ऊपर में सबसे उच्च अधिकारी, उसके नीचे में ऐसे ऐसे करके पूरा चलता था पिरामिड नुमा आकार से। तो इन सभी के घर में कार्य करने के लिए दासों का उपयोग किया जाता था। दास कैसे बनाया जाता था कि जब रोम ने अपनी विस्तार की नीति अपनाई कि मुझे विस्तार करना है, अपने क्षेत्र का विस्तार करना है, तो दूसरे साम्राज्यों पर उन्होंने आक्रमण करना स्टार्ट किया। तो जो भी युद्ध में हार जाता था साम्राज्य, तो उनके वहां के जो लोग होते थे उनको यहाँ पे दासों के तौर पर ट्रीट किया जाने लगा, उनको दास बनाया जाने लगा। साथ साथ में जो जमींदार वर्ग थे, जिनके पास ज्यादा भूमि थी, जिनके पास जमीन की जो संख्या थी वो बड़ी थी, तो उन्होंने क्या किया, उसके लिए वहां पे मजदूरों का उपयोग किया, साथ साथ में दासों का उपयोग किया, दासों का बड़े लेवल पे उपयोग किया गया, दासों से वहां पे कृषि कार्य करवाए गए। आप जब यहाँ पे डिस्कस करोगे रोम और यूनान के अंदर में जो दास प्रथा था वो दोनों में डिफरेंस कैसे है, यूनान का जो दास प्रथा एक लिमिटेड स्टेट, लिमिटेड लेवल तक कैसे रहा और रोम का दास प्रथा इतना बड़ा कैसे हुआ, विस्तृत कैसे हुआ, तो उसका सबसे बड़ा जो एक्स फैक्टर आता है वो जमींदारी व्यवस्था आता है। जमींदारी व्यवस्था जैसे रोम के अंदर में थी वो बहुत बड़ी थी, जमींदारों के पास बड़ी बड़ी जमीन हुआ करती थी, जिसके कारण से ज्यादा दासों की जरूरत पड़ती थी कृषि कार्य को बढ़ाने के लिए। और रोमन साम्राज्य के अंदर में जो अर्थव्यवस्था को विकसित करने के लिए यहाँ पे दासों का उपयोग बड़े लेवल पे किया जाने लगा। ठीक है, तो इसके कारण से भी यहाँ पे माना जाता है कि जो दासों का रख रखाव था वो थोड़ा सा महंगा होता है। और इसका एक रीजन ये भी रहता है कि जो रोमन साम्राज्य के अंदर में कानून व्यवस्था तो उसके अंदर में बदलाव किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी व्यूअर्स से, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं वैल्यूबल है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर करके पहुंचाएं जिससे वो भी इस वीडियो का बेनिफिट उठा सकें। और आपके एक एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम अपने गोल के लिए और बढ़ते हैं और हमें लगता है कि चलो हम मेहनत कर रहे हैं, हमारे लिए कोई सपोर्ट कर रहा है, तो वो अच्छा लगता है। कमेंट जरूर करें, जो भी आपका रिस्पॉन्स हो, कोई सजेशन हो इस वीडियो को लेकर तो आप कमेंट करके दे सकते हैं। अगर किसी स्टूडेंट को नोट्स चाहिए, जो ये पीडीएफ आपको दिख रहा है इसका नोट चाहिए, तो आप डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में जाके गूगल ब्लॉगर का आपको लिंक दिख जाएगा, गूगल ब्लॉगर के लिंक पे जाइए, वहाँ पे सारे नोट्स अपलोडेड हैं, आप वहाँ से उन नोट्स का यूज़ कर सकते हो।
आगे मैं बात करूं, जब दासों की संख्या कम हो जाती थी तो उनको उनकी कीमत बढ़ जाती थी। जैसे जैसे एक तरह से मान लो एक वस्तु के तौर पर उपयोग किया जाता था, किसी भी वस्तु का मार्केट में सरप्लस कम हो जाता है, वहां पे मार्केट में वो वस्तु नहीं है तो उस वस्तु की कीमत अपने आप इंक्रीज होती है, तो सेम दासों का भी कीमत बढ़ जाता था। बाद के कालों में जो दासों के मालिक हुआ करते थे अपनी संपदा के रूप में उनको समझते थे, उनको अपनी संपदा तो मानते थे, मतलब संपत्ति के रूप में तो मानते ही थे, पर साथ साथ में यहाँ पे कानून लाया जाता है कि जो मालिक द्वारा क्या होता था कि अपनी संपदा पर उनको बसाया जाने लगा। संपदा मतलब जैसे जिस घर में दास रह रहे हैं तो उनको एक जमीन दिया गया कि भैया चलो आप इतने जमीन में गुजर बजर कर लो, आप एक घर बना लो, इस घर में बनाकर रहो। तो इस तरह से संपदा पर बसाना आरंभ प्रारंभ किया गया और उनका जीवन का गुजर बसर जो उनको कुछ जमीन दे दी जाती थी जिससे वो वहां पे अपना जीवन काट सके, इसके बारे में भी कानून बनाया गया। रोमन कानून में यह यह था कि दासों को कुछ जमीन या संपत्ति होना चाहिए, मतलब किसी ना किसी तरह की कोई संपत्ति उनके पास होनी चाहिए। ये कानून बनाया गया जिसको पेकुलियम कहा जाता है। इस कानून को क्या कहा गया? पेकुलियम के नाम से जाना गया। निम्न वर्ग कृषक एक बहुत बड़ा वर्ग था। निम्न वर्ग के अंदर में कृषक एक सबसे बड़ा वर्ग था जो कर के बोझ से दल, दला हुआ था, दबा हुआ था, ये यहाँ पे माना जाता है। ठीक है, यहाँ पे ये वाला दासों वाला जो कॉन्सेप्ट था यहाँ पे खत्म होता है। जो नेक्स्ट हमारा पार्ट रहने वाला है पार्ट फोर, जिसके अंदर में हम बात करेंगे ईसाई धर्म की स्थापना और प्रसार के बारे में, किस प्रकार से ईसाई धर्म की स्थापना हुई, किस प्रकार से इसका प्रसार हुआ, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। मेनली अगर मैं बात करूँ थर्ड पार्ट के अंदर में, तो थर्ड पार्ट का जो इंपॉर्टेंस है वो कुछ इस तरह से रहता है कि रोमन साम्राज्य के अंदर में निम्न वर्ग और दासों की स्थिति से लेकर एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है कि निम्न वर्ग की स्थिति क्या थी, दासों की स्थिति क्या थी। तो इसके लिए मैं सजेशन ये दूंगा कि आप पीछे के जो पार्ट्स हैं उनको पढ़िए, ठीक है, जिससे आपको बेस पता चले कि रोमन साम्राज्य किस प्रकार से वर्क करता था, उसका वर्क प्रोसेस किस प्रकार से था, जिससे आप दासों से जो रिलेटेड पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हो। और इस चैप्टर से पहले एक चैप्टर जो था रोमन साम्राज्य का, उसको भी जरूर पढ़े, जहां पे दासों का क्वेश्चन बड़े लेवल पे था, ठीक है, बड़ा क्वेश्चन था उसको, जिससे आपको ये वाला चैप्टर भी इजीली समझ में आएगा, ये टॉपिक भी इजीली समझ में आएगा। और ये जो क्वेश्चन है पीछे कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर में आप इसे मार्क कर सकते हो। चलिए वीडियो एंड करते हैं। अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो आपके मन में, तो आप कमेंट बॉक्स में रेज कर सकते हो अपने क्वेश्चन को, आपके लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.